बिग बॉस का सीजन सूला खत्म हो गया है यहां तक की शो की वीनर का नाम भी सामने आ गया है जिसमें MC स्टैंड को बिग बॉस का खिताब मिला है वहीं शो के खत्म होने के बाद बिग बॉस सूला के कंटेस्टेंट जम कर पार्टी का मज़ा ले रहे हैं दरसल हाली में कोरियोग्राफर फारा खान ने अपने घर में एक पार्टी रखी थी इस पार्टी में फारा ने बिग बॉस की कंटेस्टेंट को भी इन्वाइट किया था तो वहीं कई कंटेस्टेंट फारा की इस पार्टी में नज़र आएं जहां साजित खान के अलामा, MC स्टैंड, श्यू ठाकरे, अब्दूरोजिक, शालिन बनूट, और चना गौतम, निम्रित कौर समीत कई कंटेस्टेंट दिखें। इसके अलामा, सानिया मिर्जा, चन्की पांडे, गौतम गुलाटे, जैसे कई सितारों ने अपने मौजुद की दर्श करवाई। हाले में पार्टी का एक वीडियो फारा ने अपने शोचल अकाउंट पर शेयर किया है। जहां वीक्वास की मंदली मिलकर वीक्वास का एंथम का रही है। जहां वीक्वास की मिलकर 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 वीक्वा परिस वरान तौकी संबूल के अलामा नॉन मंडली क्रूप से प्रियंका चाहर चौधरी, अंकित गुपता और टीना दत्ता नहीं नज़र आएं तो वहीं यूजर ने भी इस पर सवाल उठाने शुरू कर दी हैं ज्यादा तर लोगों ने पूछा कि प्रियंका कहा है एक ने पुछा है अंकित प्रियंका और टीना कहा है तो वहीं एक ने पुछा है संबूल कहा है एक यूजर ने लिखा है प्रियंका पेस्ट मंडली चुकल खूर बता दें कि फारा के अलावा अर्चना गौतम ने भी अपने शोशल अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है इस वीडियो में वह शेकर सुमन के साथ डैंस करती हुई नजर आ रही है दोनों मिलकर तुझको मिर्ची लगी गाने पर डैंस कर रहे हैं वह शालेन मरोड ने लेए अपने इस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वेरे शेयर की हैं जहां वह जीनत अमान, सिमी गरिव, चंकी पांडी और फारा खान के साथ नजर आएं